मैं नहीं कर रहा हूं, ये जब आपकी सोच बदल रही है तो आप खुद कर रहे हैं, ये कोई नहीं करता, सिर्फ आपका दिमाग ही। तो you know किसी ने मुझसे पूछा क्या एस्ट्रोलॉजी काम करती है, क्या vastushastra काम करता है? मैं कहता हूं सब काम करता होगा अपनी अपनी जगह। ऑलराइट, मैं भी एस्ट्रोलॉजी, अगर मुझे कोई पंडित कह देता है कि आपको, आपने कोई नई चीज खरीदनी है तो इस मुहूर्त को खरीद लो, तो मुझे मैं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं खरीद तो रहा हूं, कल खरीदूं उसकी जगह परसों खरीद लूंगा, उसके कहने से मुझे क्या दिक्कत है। Alright, let's ask and let's do it. मुझे दिवाली की पूजा करनी है, लक्ष्मी पूजा करनी है, मैं सुबह रात को 9 बजे करना चाह रहा हूँ, लेकिन अगर मुहूर्त है शाम को 6 बजे का, तो मुझे लगता है कि यार 2 घंटे पहले कर लो, क्या फर्क पड़ता है। अगर किसी ने कहा है कि ये समय पे थोड़ा सा ज्यादा शुभ है, वो किसी तो बेस पे कह रहा होगा, हो सकता है वो, आ, वो, वो सुनी सुनाई बात कह रहा हो, ऑलराइट, लेकिन किसी भी बेस पे कह रहा हो, लेकिन हो सकता है पॉजिटिव हो। ऑलराइट, कोई कहता है न्यूमरोलॉजी, ओके न्यूमरोलॉजी काम करती है, न्यूमरोलॉजी, तो मैंने, मैंने एक बार न्यूमरोलॉजी ट्राई की, मैंने, मेरे को लोगों ने कहा कि आप अपने हाथ पे एक 24 नंबर लिखो। मैंने 24 नंबर अपने हाथ पे कई बार लिखा और मैं ऑलमोस्ट हर महीने में 25-26 बार लिखता हूँ। आज भी लिखा था लेकिन शायद मिट गया होगा। किसी ने कहा 24 नंबर में बहुत पावर है, मैंने कहा लिखने में अपना क्या जाता है। दोस्तों, किसी भी चीज पे डाउट नहीं करें तब तक जब तक आप उसे जान ना लें पूरी तरह से। कोई कहता है आपकी राशि में के हिसाब से ये है, तो मैं कहता हूं अगर मैं आउट ऑफ द बॉक्स जाके, ओके, मुझे कुछ करना नहीं पड़ रहा। अगर कोई मुझे कहता है मैजिक ऑफ थिंकिंग rich को रोक दो क्योंकि ये आपके लिए अशुभ है, मैं नहीं रोकूंगा, अब मैं नहीं सुनूंगा। ऑलराइट, क्योंकि मैंने आपको पहले दिन एक कहावत बताई थी कि एक पंडित जी थे, राजपुरोहित जी थे, वो राजा की you know death के बारे में बता रहे थे, इस डेट को राजा मरेगा, एंड बाद में क्या हुआ आपको पता है। पहला दिन का सेशन देखिएगा, आपको समझ में आएगा, या दूसरे दिन के सेशन में राजपुरोहित जी से पूछा गया तुम कितने दिन जियोगे, उसने कहा मैं 50 साल। इतनी देर में उसका सर कलम कर दिया गया। तो अंधविश्वास नहीं करना है मुझे, लेकिन अगर कुछ छोटी चीजें हैं उनको अगर विश्वास करने से आपको लगता है आपके माइंड में थोड़ी पॉजिटिविटी आ सकती है तो आपको करना चाहिए। तो मुझसे किसी ने पूछा तो क्या सर मैं दिन रात एस्ट्रोलॉजी, हाथों की लकीरों, इन्हीं पे बात करूं, तो मैं कहता हूं इन हाथों की लकीरों पे 2000% विश्वास मत करना मेरे दोस्त, क्योंकि तकदीर तो उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते। तकदीर तो उन लोगों की भी होगी ना जिनके हाथ नहीं है। ऑलराइट, सो इसलिए हाथों की लकीरें ऐसी है या दिमाग की लकीरें है। लेकिन हाँ, अगर कोई कहता है तेरे हाथ की लकीर कह रही है बहुत अच्छा है, बस तू रोज सुबह उठ के कबूतर को अनाज डाल दिया कर, तो मैं कर दूंगा उसको, उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई हर्ज नहीं है मुझे। कबूतर को अनाज डालने में या गरीबों की सेवा करने में या किसी को you know गाय को चारा डालने में या मंदिर में कोई प्रसाद चढ़ाने में मुझे अगर कोई बहुत ज्यादा बड़ा हर्ज हो, लेकिन मैं कहे, कोई कहे नहीं नहीं ऑल राइट, एक अंधविश्वासों की कई जगह हद हो जाती है।
ओके, इंसान बहुत ज्यादा ट्रबल में है और आदमी उसको अंधविश्वास के लिए तांत्रिक के पास ले जा रहा है। Now that is what I don't like, alright. या फिर हर चीज में आप पंडित को ही पूछ रहे हो, बिना पंडित को पूछे आप मतलब you know छींक भी नहीं रहे हो, तो then that is अंधविश्वास। तो किसी ने पूछा क्या ये सारी चीजें काम करती है? मैं कहता हूं देखिए, सबसे पहली चीज जो आपके लिए इस दुनिया में, इस संसार में, इस जीवन में काम करेगी वो है आपकी इस जन्म के विचार एंड आपके इस जन्म के कर्मास। ऑलराइट, आपके इस जन्म के विचार और आपके इस जन्म के कर्मास के आगे सब फेल है। क्योंकि कई लोग, you know, आप, आ, आप अगर देखो मुंबई जैसे सिटी में देखो, जहां पे कि फ्लैट्स हैं, हजारों लाखों लोग हैं, झुग्गी झोपड़ियों में जहां जगह मिल गई वहां छोटा सा घर बना के लोग रहने लग गए, उनका vastu का कोई पता नहीं है, लेकिन उनमें से कई छोटी छोटी सी दुकान में भी करोड़ों कमा रहे हैं, करोड़ों कमा रहे हैं। तो लोग कहते हैं सब, सिर्फ vastu, you know, सब कुछ काम करता होगा, vastu भी काम करता है, एस्ट्रोलॉजी भी काम करता होगा, न्यूमरोलॉजी भी काम करता होगा, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं सबसे पहले आपकी जिंदगी में नंबर वन प्रायोरिटी अगर किसी को भी देनी है तो आपके इस जन्म के कर्माज और आपके इस जन्म के, इस जन्म के सोच, विचार, सोच, you know, यानी माइंडसेट, आपका इस जीवन जन्म का विचार, आप आज क्या सोच रहे हो वो डेफिनेटली निर्धारित करेगा। यस, हो सकता है कि आपने सब कुछ किया और एस्ट्रोलॉजी वाला कह रहा है देखो फिर भी नहीं हो रहा ना, मैंने आपको बताया ना एस्ट्रोलॉजी के कारण, मान लेना उसकी बात उस समय, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन the only thing is, उसमें से भी बाहर निकलने के लिए मैंने मेरे एक दोस्त से जो कि vastushastra और न्यूमरोलॉजी करता है उससे पूछा कि भैया ये क्या है, तो उसने कहा सिंपल है यार, तू दुनिया को बोलता है positive सोचो, positive सोचो, positive सोचो, positive सोचो, दुनिया सोचती है, दो दिन सोचती है, उसके बाद भूल जाती है। हम लोग क्या करते हैं, उसके घर में वो एक you know pyramid लगा देते हैं और फिर कहते हैं देखो अब पिरामिड लग गया, सब अच्छा होगा, सब अच्छा होगा। वो पिरामिड को देखता है, सबकॉन्शियसली उसके माइंड में अपने आप थॉट आता है, पिरामिड करवा लिया, vastu करवा लिया, सब अच्छा होगा। दोस्तों सब कुछ सोच का कमाल है। अगर vastu के कारण आपकी सोच बदलती है तो बदलिए। आपको मैं एक अंगूठी पहनाऊं, भले वो किसी भी पत्थर की ओर बोलूं कि ये अंगूठी तेरे गुस्से को कंट्रोल करने वाली है, इसको रोज पहनना। I am telling you what will happen. जितनी बार आप उसी अंगूठी को देखोगे उतनी बार सबकॉन्शियसली आपका माइंड बोलेगा ये गुस्सा कम करने की अंगूठी है, गुस्सा कम होगा, गुस्सा कम होगा, गुस्सा कम होगा, गुस्सा कम होगा, गुस्सा कम हो जाएगा दोस्त अपने आप, क्योंकि अंगूठी पहन लिया आपने। अंगूठी को किसी ने, किसी इन्फ्लुएंशियल पर्सन ने जिसपे आप ट्रस्ट करते हो, उसने ये बोला कि मैंने मंत्र करके दिया है, मैंने तंत्र करके दिया है, ये अंगूठी ये पहनने से तेरा गुस्सा कम होगा, या ये अंगूठी पहनने से तेरे पास पैसा आएगा, या ये अंगूठी पहनने से तेरे रिश्ते अच्छे होंगे, या ये अंगूठी पहनने से तेरे बदन की गर्मी कम होगी। तो अंगूठी पहनी, शरीर में थॉट आए, अंगूठी पहनते ही गर्मी कम होने अपने आप लग जाएगी। इसको बोलते हैं प्लेसिबो इफेक्ट। ओके, इसको क्या बोलते हैं? Placebo effect. Placebo effect का मतलब क्या है प्लेसिबो इफेक्ट का? मतलब है कि ना तो उस पत्थर में शायद कोई बहुत ज्यादा बड़ी जान है, ना शायद उस पंडित के मंत्रों में कोई बहुत बड़ी जान है, ना शायद उस पिरामिड में कोई बहुत बड़ी जान है, लेकिन वो लग गया है और आपका माइंड अब कहता है अब सब अच्छा होगा, इसलिए सब अच्छा होने लग गया है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट आपके इस जन्म के कर्मास, इस जन्म के कर्मास के बाद आते हैं आपके शायद पांच जन्म के कर्मास। पास्ट में आपने जो किया उसके हिसाब से आपको जो जीवन मिला वो मिल गया। आप छोटे बने, लड़की बने, लड़का बने, आप, आप किस सूरत के बने, आप किस सीरत के बने, आपकी हाइट क्या रही, आपकी वेट क्या रही, आप कौन सी फैमिली में जन्म हुए, आप कौन से देश में जन्म हुए, आपकी मातृभाषा क्या है, आपके संस्कार क्या है, ये शायद पास्ट जन्मों से हमें गिफ्ट मिल गया। अब बात आती है शायद एस्ट्रोलॉजी की, वो तीसरे नंबर पे है, न्यूमरोलॉजी हो सकता है चौथे नंबर पे है, और उसके आगे की साइंस पांचवें, छठे, सातवें, आठवें नंबर पे। तो दोस्तों सब पे विश्वास करो, मैं तो कहता हूँ किसी को भी you know मत सोचो कि आ, ये बिल्कुल काम नहीं करता। शायद हो सकता है उसमें बहुत बड़ी you know विज्ञान हो जो आपको और मुझे नहीं आती, आप और मैं तो कह रहे हैं नहीं काम करती, लेकिन हाँ अंधविश्वास नहीं चाहिए। आप, आपका सबसे बड़ा विश्वास चाहिए अपने विचारों पे, क्योंकि वो कभी भी झूठ नहीं हो सकते, वो कभी भी झूठ नहीं हो सकते। अंधविश्वास का अंत नहीं है। बस इतना सोच लो, हाँ शुभ, शुभ मुहूर्त कौन सा है, ठीक है, ठीक है, इस डेट को कर लेंगे, यस, और कौन सी शुभ घड़ी है पूछ लिया, ऑलराइट, बच्चे का नाम कौन सा रखना है, ठीक है, पूछ लिया, कोई बात नहीं। लेकिन अगर फिर भी आपको लगता है दिल से कोई दूसरा नाम आपको लगता है शुभ है और आपको दिल से लगता है ये नाम ही मुझे चाहिए, तो वो रख दो, कोई नहीं, जो आपने सोच लिया वो ही सबसे शुभ होगा। You know, मैं तो आपको बताया था विजुअलाइज करते समय नॉर्थ दिशा में मुंह करके बैठो, लेकिन अगर पता नहीं है नॉर्थ कौन सा है तो ये समझ लो कि जहां बैठे हो जिस तरफ मुंह है वही नॉर्थ है, इमेजिन करके वहां से शुरू कर दो। I am telling you, excuse देने वाला लाखों एक्सक्यूज ढूंढता है, लेकिन जिसको करना होता है ना उसको सिर्फ एक कारण चाहिए जिंदगी में कुछ करने का, उसको सिर्फ एक कारण चाहिए जिंदगी में कुछ करने का। देखा होगा कोई भी इंसान अगर दो तीन चार महीने के लिए बेड पे चला जाता और फिर उसे रिपीट खड़ा होने के लिए कहा जाता, वो एकदम से खड़ा नहीं हो सकता, ऑलराइट, क्योंकि उसने रिपीट नहीं किया। अब आप रिपीट कर रहे हो तो you can just do it. Repetition is the most important thing. जब आप बार बार रिपीट करते हो तो मसल मेमोरी बनती है, राइट। एक, एक शिष्य आया और उसने पूछा गुरु को, you know, कहानी के द्वारा समझाता हूँ। एक शिष्य बनना चाहता था बहुत बड़ा तीरंदाज, बहुत बड़ा तीरंदाज बनना चाहता था। तो उसको किसी ने बताया कि मुझे ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाना है और मुझे वर्ल्ड का बेस्ट तीरंदाज बनना है, क्या करूं? तो किसी ने बताया तो जापान में एक टीचर रहता है, उसके पास जाओ, वो ही तुझे वर्ल्ड का बेस्ट बना सकता है। वो सब पैक पैक वगैरह करके जापान के लिए निकल गया, जापान के लिए गया। जापान में उस टीचर के पास आया, टीचर ने उसकी बात सुनी, टीचर ने कहा all right, I welcome you to my monastery, आप यहाँ रहिए और मैं रोज आपको सिखाऊंगा तीर कैसे चलाना है। सो, पहले दिन की उसकी ट्रेनिंग शुरू हुई। पहले दिन टीचर आया, टीचर ने कहा watch what I am doing, right, मैं जो कर रहा हूं वो ध्यान से देखना, ओके। एंड टीचर ने धनुष उठाया, बाण उठाया, शट खींचा, निशाना लगाया एंड निशाना बैंग ऑन द टारगेट.
तो गुरु ने कहा अब आपने देखा मैंने क्या किया? यस, आप मैंने देखा क्या किया, अब निशाना लगाओ। ये दिन भर अपना निशाना लगाता रहा, लगाता रहा। सेकंड डे गुरु आया फिर से, alright did you do it? Yes I did it. चलिए, तो इस बंदे ने सोचा आज गुरु आएगा कुछ नया सिखाएगा। गुरु ने कहा okay what I am doing, alright. उसने फिर से धनुष उठाया, बाण उठाया, फट से मारा और तीर निशाने के ऊपर, वाओ, ऑलराइट। चेले ने वापस से वही, गुरु ने कहा प्रैक्टिस इट। दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, चार दिन हो गए, पांच दिन हो गए, दस दिन हो गए। दस दिन के बाद ये बंदा फ्रस्ट्रेटेड हो गया कि यार क्या, कैसा टीचर है यार, मैं तो सुन के आया था कि ये वर्ल्ड का सबसे बेस्ट टीचर है, ये आएगा मुझे बहुत सारी चीजें सिखाएगा, ये हर रोज आता है, बाण मारता है और चला जाता है और मुझे कहता है मेरे को इसने एक वर्ड भी नहीं सिखाया, एक भी चीज सिखाई नहीं है, और ये कहता है कि यार what the hell is this, मैं चला जाता हूँ यहाँ से, मैं बड़ा फ्रस्ट्रेटेड हो गया हूँ। वो दसवें दिन अपना बैग पैक करता है और वहां से जाने लगता है। जब वो जाने लगता है तो रास्ते में एक विचार आता है, क्या यार ऐसा तो कुछ नहीं है कि मेरा गुरु मुझे कुछ सिखाना चाह रहा है और मैं ही नहीं सीख पा रहा हूँ। अच्छा स्टूडेंट था, सिंसियर शिष्य था। तो उसने सोचा कि एक काम करता हूँ, मैं पांच दिन और रुकता हूँ यहाँ। वापस से वो बैग पैक लेके मोनेस्ट्री में आ गया और अगले दिन फिर से गुरु आया। गुरु ने कहा watch this what I am doing. इस बार उसने देखा गुरु ने धनुष उठाया, इस बार उसने देखा गुरु ने बाण चलाया, इस बार उसने देखा कि गुरु ने कितना बाण को खींचा, इस बार उसने देखा कि गुरु की आंख कहाँ थी, गुरु की बॉडी कैसी थी, गुरु का क्या था। ये सारी चीजें उसने ध्यान से ऑब्जर्व की एंड बैंग, तीर छोड़ते ही निशाने के ऊपर। इसने अब समझा, ओ my guru wanted to teach me कि सेम चीज को प्रैक्टिस करो लेकिन बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करो, बहुत शालीनता से प्रैक्टिस करो, बहुत शिद्दत से प्रैक्टिस करो। इसने भी वो इस बार पूरी शिद्दत से बाण उठाया, गुरु ने जैसा किया वैसा ही उसने किया, वैसी ही चीज की, वैसा ही तीर खींचा, उसी पोजीशन में बॉडी रखा, बैंग, तीर बिल्कुल निशाने पे। ही अंडरस्टूड, मेरा गुरु मुझे सिखाना चाहता था कि सेम चीज करो लेकिन बहुत फोकस से करो, सेम चीज करो लेकिन उसकी भी प्रॉपर प्रोसेस है, उसको नहीं छेड़ना है। Practice does not make a man perfect, perfect practice makes a man perfect.